हेलो दोस्तों, स्लीपी क्लासेस में आपका स्वागत है। Landmark Supreme Court Judgements की सीरीज में आज हम डिस्कस करने वाले हैं Vishakha versus State Of Rajasthan 1997 के अंदर Supreme Court की जजमेंट। ये जजमेंट विमेन राइट्स के लिए बहुत ही हिस्टोरिक है, क्योंकि इसी जजमेंट के अंदर दी गई गाइडलाइंस के थ्रू हमने सेक्सुअल हरासमेंट को प्रिवेंट करने के लिए कानून बनाया, जिसको prevention and prohibition of sexual harassment act at work at work place act भी बोला जाता है या पॉश एक्ट भी बोला जाता है। 2013 के अंदर ये कानून पास हुआ था। अब दोस्तों, Vishakha versus State Of Rajasthan में Supreme Court ने जुडिशियल एक्टिविज्म का एक एग्जाम्पल दिया कि किस तरीके से जुडिशियल एक्टिविज्म के थ्रू जुडिशरी जब लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव अपना काम नहीं कर पा रहे होते हैं तो जुडिशरी वहां पे उनकी जगह कैसे लेती है या उनकी जगह कुछ फैसले कैसे ले लेती है। दोस्तों, शुरुआत से पहले आपको बता दूं कि स्लीपी क्लासेस इन कुछ दिनों के अंदर हमारे हर कोर्सेज पे 10% एडिशनल डिस्काउंट प्रोवाइड कर रहा है और इस डिस्काउंट को अवेल करने के लिए आप रिपब्लिक 74 कोड का इस्तेमाल करें जो यहां आपकी स्क्रीन के ऊपर है। हमारी ईमेल आईडी और नंबर्स पे हमें कांटेक्ट करें और स्लीपी के कोर्सेज को एनरोल करने में आ, आप डिस्काउंट का लाभ उठा सकते हैं। वापस आते हैं, केस की बात करते हैं। केस स्टार्ट होता है भंवरी देवी से। अब ये विशाखा जो के नाम है, it is not the name of the victim in this case, it is a pseudonym that is being used. And वो pseudonym तक हम कैसे हैं, pseudonym मतलब कि एक नाम, एक सिंबॉलिक नेम, हम वहां तक कैसे पहुंचे उसकी कहानी है। Bhanwari Devi जी जो है 1985 से लेके Women's Development Project के अंदर राजस्थान सरकार के एक प्रोजेक्ट में काम करती थी। उनकी उपाधि थी village level social worker या साथिन भी बोला जाता था। साथिन मतलब जैसे मित्र, सफाई मित्र नहीं होते जैसे स्वच्छ भारत मिशन में, वैसे ही सोशल वर्क के लिए उनको एक village level social worker की अपॉइंटमेंट उनकी हुई थी। इस Rajasthan Government के इस प्रोग्राम का एक मकसद ये था कि child marriages पे रोक लगानी है, child marriages को रिस्ट्रिक्ट करना है। So as part of her duties, she had reported an incident of child marriage to of, of, of the family of Ramakant Gujjar. Ramakant Gujjar जी के घर पे child marriage को रिपोर्ट करने uh, किया उन्होंने और उनके घर पे पुलिस भी आई, एसपी वगैरह भी आए, बट फिर भी किसी तरह जैसे तैसे उन्होंने वो चाइल्ड मैरिज करवा दी। बट because village की कम्युनिटी के अंदर ये बात फैल गई कि भंवरी देवी जी ने इन्फॉर्म किया था पुलिस को, तो उनका बहिष्कार या बॉयकॉट होना शुरू हो गया। उसके बाद समाज के अंदर काफ़ी ज़्यादा उनको इंसल्ट्स झेलनी पड़ी एंड फाइनली सितंबर 1992 की बात है, रमाकांत गुज्जर एंड उनके पांच साथियों के ऊपर यह आरोप लगा कि उन्होंने भंवरी देवी जी के साथ गैंग रेप किया। अब पुलिस ने इस केस को पहले तो फाइल करने से भी मना कर दिया, लॉज करने से भी मना कर दिया, बट इवेंचुअली ये कंप्लेंट लॉज हुई क्योंकि बहुत सारे जो एनजीओज थे या विमेन, अ, ऑर्गेनाइजेशंस थी उन्होंने यहाँ पे भंवरी देवी का सपोर्ट किया। जब केस पहुंचा सेशंस कोर्ट के पास तो 1995 की जजमेंट में उस कोर्ट ने सभी अक्यूज्ड को अक्विट किया और काफ़ी सारे रीजंस दिए, कास्ट के बेसिस पे रीजंस दिए, एज के बेसिस पे रीजंस दिए कि ये जो एक्ट है ये इसका कोई कंक्लूसिव एविडेंस यहाँ पे हम नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए एक्विटल या रिहा कर दिया गया इन लोगों को। अब भंवरी देवी जी का केस जो है वो आगे राजस्थान सरकार ने, Rajasthan Government ने हाई कोर्ट के अंदर अपील की, बट हैरानी की बात यह है कि अभी तक उस केस की फाइनल जजमेंट नहीं आई है। उनमें से दो अक्यूज्ड की तो डेथ भी हो चुकी है अभी तक, बट जजमेंट अभी तक नहीं आई। तो फिर बात ये Vishakha Guidelines पर कैसे पहुंची? तो एक तो जो अपील की गई थी इनके केस के, इनके पर्टिकुलर केस के लिए, वो तो अलग हाई कोर्ट में चल रही है, लेकिन एक रिट पिटिशन फाइल की गई विद अदर सोशल वर्कर्स और रिट पिटिशन फाइल की गई Supreme Court ऑफ इंडिया के अंदर। और Supreme Court ऑफ इंडिया में के पास रिट पिटीशन फाइल की गई। आपको पता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 32 में 5 टाइप्स ऑफ रिट्स होती हैं और जब किसी के फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं तो आप रिट पिटीशन फाइल कर सकते हैं। इस रिट पिटीशन के अंदर और इस रिट पिटीशन के अंदर जो नेम दिया गया या किस एक सिडोनिम के थ्रू दिया गया जिसमें एनजीओज का भी नाम शामिल था, जिसका नाम था विशाखा, तो ये विशाखा केस के नाम से जाना जाने लगा। 1997 में इसकी जजमेंट आई थी। अब रिट पिटीशन का यह कहना था कि वर्किंग विमेन या अपने कार्य क्षेत्र, क्षेत्र में जाती हुई जो महिलाएं हैं, वर्क प्लेस पे जाती हुई महिलाएं हैं, उनको अगर आप सेक्सुअल हरासमेंट से नहीं बचा पाते हैं तो आप उनके साथ वायलेशन कर रहे हैं तीन आर्टिकल्स का, जो डॉक्टर अंबेडकर के हिसाब से होली ट्रिनिटी ऑफ आर्टिकल्स भी हमारे संविधान के, आर्टिकल 14, 19 एंड 21। तो आर्टिकल 14 क्या कहता है? आर्टिकल 14 कहता है कि राइट टू इक्वालिटी और इक्वल ट्रीटमेंट, लेकिन यहां विमेन का कहना है कि वर्क प्लेस के अंदर सेक्सुअल हरासमेंट फेस करने की वजह से उनके साथ इक्वल ट्रीटमेंट नहीं होता है। दूसरा 19, आर्टिकल 19 क्या कहता है आपको? आर्टिकल 19(1) जी आपको कहता है कि आपके पास ये आज़ादी है, फंडामेंटल राइट है कि आप अपना प्रोफेशन या ऑक्यूपेशन प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन अगर विमेन को खतरा रहेगा ऑक्यूपेशन के करने के दौरान ऑफ सेक्सुअल हरासमेंट, देन वो अपना फंडामेंटल राइट पूरा नहीं कर पाएंगी। And article 21 right to life and personal liberty is a very very broad article which states कि if you are not able to perform, uh, free, uh, your, uh, workplace duties as well as you are living in the fear of a mindset of a sexual harassment, then your right to life and personal liberty is also compromised. तो ये तीनों आर्टिकल्स को वायलेट हो रहे की वायलेशन हो रही है ऐसा कहते हुए Supreme Court के पास ये चले गए।
और इस गैंग रेप का जो इंसिडेंट है वो सेपरेट क्रिमिनल एक्शन है, but this is part of writ petition where it was asked to the Supreme Court to give a mandamus to the state governments and central governments. Mandamus की रिट हम जानते हैं, मैंडमस की रिट होती है जब आप एज अ कोर्ट किसी पब्लिक ऑफिशियल को उसकी ड्यूटी परफॉर्म करने के लिए निर्देश देते हैं, तो ये मैंडमस के तौर पे बोला गया। अब Supreme Court ने पूरी कॉग्निजेंस ली इस मैटर की और Supreme Court ने इस मैटर को बहुत ही प्रोग्रेसिवली डील किया। तो कोर्ट का ये कहना था अपनी जजमेंट में कि जो सेक्सुअल हरासमेंट जैसे इंसिडेंट्स हैं वो बिल्कुल वायलेटिव है जेंडर इक्वालिटी के, वो बिल्कुल वायलेटिव है right of life and liberty के, और इस वजह से it is a violation of the victim's fundamental right under 19(1)(g to practice a profession और कैरी आउट ऑक्यूपेशन। तो बिल्कुल ये बात सही की मानी गई Supreme Court के द्वारा भी कि 14, 19, 21 इन सभी आर्टिकल्स का जो है वायलेशन होता है अगर आप एक सेफ और सिक्योर वर्क प्लेस नहीं प्रोवाइड कर पाते हैं। तो इसीलिए ये fundamental rights they are dependent on a safe working environment and it is the primary responsibility of the legislature and the executive that they should ensure safety and dignity through legislation and enforcement. मतलब यहाँ पे बाकी पिलर्स ऑफ द गवर्नमेंट पे कटाक्ष करते हुए कोर्ट ने कहा कि लेजिस्लेचर या पार्लियामेंट या स्टेट की विधानसभा की ये जिम्मेदारी बनती है या स्टेट की गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो सेफ और डिग्निफाइड एनवायरनमेंट क्रिएट कर पाए। और इसी के चलते Supreme Court ने कुछ गाइडलाइंस या निर्देश दिए। इन्हीं गाइडलाइंस के ऊपर आधारित बाद में prevention of sexual harassment at work place act 2030 बनाया गया। इस गाइडलाइंस के अंदर क्या पॉइंट्स बताए Supreme Court ने? Supreme Court ने कहा कि नंबर वन, सबसे पहले एम्प्लॉयर की ये ड्यूटी होती है कि वो सेक्सुअल हरासमेंट के कोई भी एक्ट्स को वहां पे जो उसकी वर्क प्लेस पे हो रहे हैं वो उसे रिजॉल्व करे, सेटल करे, या अगर वो सीरियस मैटर है तो प्रोसिक्यूट करे। प्रोसिक्यूट तभी करेगा वो because at this point of time there was no law, there was no कानून specifically regarding sexual harassment at work place, but IPC तो था ना, इंडियन पीनल कोड तो था, तो उसके अंदर जो एक्ट्स हैं, धाराएं हैं अगर वो लगती हैं तब तो प्रोसिक्यूशन होगा बंदे का, जिस इंडिविजुअल ने हरासमेंट किया है उसका प्रोसिक्यूशन होगा, उसके अगेंस्ट केस फाइल किया जाएगा। But if it is not coming under any code of IPC then settlement या रेजोल्यूशन किया जाएगा। अब सेक्सुअल हरासमेंट क्या इंक्लूड करता है Supreme Court ने यह भी बताया, और यही डेफिनेशन को हम पॉश एक्ट के अंदर देखते हैं। जब सेक्सुअल हरासमेंट की डेफिनेशन लिखी गई पार्लियामेंट के द्वारा कानून के अंदर, उसमें भी यही चीजें डाली गई। क्या? Physical contact and advances of course without consent, demand और request for sexual favours, sexually coloured remarks भी अगर आप महिला के सामने कहते हैं या महिलाओं के लिए सेक्सुअल रिमार्क्स कहते हैं वो भी इसमें आएगा।
पोर्नोग्राफिक, अ, फिल्म्स या मूवी दिखाना या शो करना, वो भी इसके अंदर आएगा। और any other unwelcome physical, verbal और non verbal conduct of sexual nature. These, this give a very broad definition to the sexual harassment and it told कि ये पांच चीजों या पे ये पांच कैटेगरीज के अंदर आने वाली चीजें सेक्सुअल हरासमेंट कहलाएंगी और इनको रिजॉल्व करना एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी है, यानी जिस वर्क प्लेस पे काम हो रहा है उसकी जिम्मेदारी है। ऑल एम्प्लॉयर्स, चाहे वो पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयर हो या प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉयर हो, उनको ये एक्टिवली स्टेप्स लेने हैं कि सेक्सुअल हरासमेंट को रोका जाए। और अगर कोई ऐसा ऑफेंस होता है जिसके बारे में आईपीसी की धारा होती है, for example if there is a rape, rape का आईपीसी का सेक्शन 375 क्लियर कट मेंशन करता है, तो वो तो आपने पुलिस में ही जाके बताना है, ठीक है। आईपीसी के अंदर, इंडियन पीनल कोड के अंदर कोई अगर चीज हुई है तो वो तो रिपोर्ट करने वाली है, वो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि वर्क प्लेस पे ऐसा हुआ है उसे रिपोर्ट करें। ऑल्सो इंश्योर कि जो विक्टिम्स हैं या विटनेसेस हैं उन्हें विक्टिमाइज ना किया जाए, उनको भी सुरक्षित एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाए, ये भी वर्क प्लेस पे के जो एम्प्लॉयर है उसकी जिम्मेदारी है। कंप्लेंट मैकेनिज्म बनाना आपकी जिम्मेदारी है जिसपे आपके पास आके कंप्लेंट की जा सके। उसके लिए Supreme Court कहता है कि एक कंप्लेंट कमेटी बनानी चाहिए हर इंस्टीट्यूशन को, हर ऑर्गेनाइजेशन को, और उस कंप्लेंट कमेटी का जो हेड होना चाहिए उसे एक महिला को रखना चाहिए और a woman should be the head of the complaints committee. अगर कमेटी में 10 मेंबर है मान लीजिए, तो कम से कम 50% यानी कि 5 मेंबर महिलाएं होनी चाहिए। So at least 50% of your internal complaints committee, तब इसका ये नाम नहीं था, लेकिन आज के दौर में पा-, एक्ट पास होने के बाद इसको इंटरनल कंप्लेंट कमेटी बुलाया जाता है। कम से कम 50% जो उसमें होनी चाहिए महिलाएं। Employees should be allowed to raise issues of sexual harassment at workers meeting. जब भी आपकी एनुअल मीटिंग होती है या आपकी स्टाफ की मीटिंग होती है, उसमें पूरी खुली छूट होनी चाहिए एम्प्लॉइज को कि वो रेज कर सके इस तरीके के मैटर। और फीमेल एम्प्लॉइज को उनके अधिकारों को लेके, उनके राइट्स को लेके और इन सभी राइट्स को लेके अवेयरनेस जनरेट भी आपको करनी चाहिए। इन्हीं गाइडलाइंस के ऊपर आधारित पार्लियामेंट ने एक कानून बनाया। ऑल्दो बहुत समय लग गया, 1997 में गाइडलाइंस आई, 2012 में फाइनली ये पास हुआ और 13 से इसको इंप्लीमेंट करना शुरू हुआ। और इसके पीछे एक और कारण है, 2012 के अंदर जो निर्भया गैंग रेप केस हुआ था उसके बाद इस बिल को, because, because when it was becoming an act it was being, uh, passed by the parliament, उसी समय ये, uh, जो निर्भया गैंग रेप केस 2012 में दिल्ली के अंदर हुआ और जस्टिस वर्मा कमेटी बनाई गई और जस्टिस वर्मा कमेटी ने इस एक्ट के अंदर भी कुछ चेंजेस लाने के लिए कहा था। कुछ चेंजेस को इसमें इंप्लीमेंट किया भी गया है जिनके बारे में मैं बात करूंगा। सो पॉश एक्ट जिसको कहा जाता है या प्रिवेंशन और prohibition of sexual harassment at work place act 2013 जिसको कहा जाता है, उसके अंदर सेक्सुअल हरासमेंट की वही डेफिनेशन है जो हमने अभी Vishakha Guidelines के अंदर देखी थी।
इस एक्ट के अंदर पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर और डोमेस्टिक वर्कर्स तीनों इन्वॉल्व हैं। सो ये आपने ध्यान देना है कि डोमेस्टिक वर्कर्स को भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया है and that was because justice Verma committee ने ऐसा कहा था कि डोमेस्टिक वर्कर्स को भी इसमें प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए। हर एम्प्लॉयर जहां, अ, हर एम्प्लॉयर जिसकी ब्रांच या ऑफिस में 10 से ज्यादा लोग काम करते हैं, that means every employer that has a branch और an office where more than 10 people are working has to constitute an internal complaint committee, ICC उसमें बनानी पड़ेगी। और जो ये आईसीसी बनेगी उसका सिविल कोर्ट की पावर आप सौंप देते हो। Just like a civil court carries out its proceedings, it will have all the powers of a civil court. That means वो एविडेंस के लिए बुला सकता है आपको, हियरिंग के लिए, टेस्टिमोनी के लिए बुला सकता है, समन इशू कर सकता है आपको। तो ये चीज आपने ध्यान रखनी है। दूसरा, पहला एफर्ट कंसिलिएशन का होना चाहिए बिफोर इनिशिएटिंग एन इंक्वायरी। तो पहला एफर्ट आपका ये होना चाहिए कि अगर वो लोग आपस में बात सुलझा लें, not in very serious cases of course, IPC की कोई सेक्शन के अंदर अगर ऑफेंस लगता है तब तो प्रॉब्लमेटिक है, but if this it is a small section, small misconduct और स्मॉल मिसहैपनिंग, तो आप शायद आपस में कंसिलिएशन भी करवा सकते हो, but it, it should be recorded on record, वो होना चाहिए। तीसरी चीज है कि जो एम्प्लॉयर्स ये कंप्लाई नहीं करते हैं इन चीजों को, इन, अ, पार्ट्स, अ, इस एक्ट के प्रोविजंस को, उनके लिए पेनल्टीज भी लिखी गई हैं। और जो आपके पास एक कुछ ऐसे भी वर्क प्लेसेस होंगे जहां 10 से कम फंक्शनरीज हैं या 10 से कम लोग काम करते हैं, उन एरियाज के लिए लोकल कंप्लेंट कमेटी बनाई जाएगी। तो हर डिस्ट्रिक्ट पे, कहां पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक लोकल कंप्लेंट कमेटी बनाई जाएगी, ताकि अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर यानी कि जो रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशंस नहीं है वहां की महिलाएं, या स्मॉल एस्टेब्लिशमेंट्स की जो महिलाएं हैं, या डोमेस्टिक वाइल, अ, जो आपके डोमेस्टिक हाउस होल्ड्स में काम करने वाली महिलाएं हैं, वो कहाँ जाएंगी, क्योंकि वो तो हाउस होल्ड में काम करती हैं, तो उनके लिए एक लोकल कंप्लेंट कमेटी हर डिस्ट्रिक्ट में बनाई जाएगी। और ये भी ध्यान रखना है कि उन ऑर्गेनाइजेशंस में भी जहां पे 10 से कम लोग काम करते हैं, उनके लिए भी लोकल कंप्लेंट कमेटी उनकी कंप्लेंट्स सुनेगी। ये भी ध्यान रखना है कि आपको 90 डेज का यहां टाइम दिया जाता है to resolve the dispute. So time limit भी इसमें सेट होती है 90 डेज। ये सब क्यों हुआ? क्योंकि Vishakha Guidelines आई। दोस्तों एक छोटी सी सूचना और, इंटरनेशनल कन्वेंशन, क्या कोई ऐसा इंटरनेशनल कन्वेंशन है जो विमेन की डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट है? जी हाँ, यूनाइटेड नेशंस का convention on elimination of all forms of discrimination against women, CEDAW, ये 1979 से इंप्लीमेंट हुआ। इंडिया भी इसका सिग्नेटरी है। और जब Supreme Court ने विशाखा केस में जजमेंट दी थी विमेंस के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन की बात की थी, तो वहां पे भी इस चीज़ को इस्तेमाल किया गया था। क्या आपके पॉश एक्ट के अंदर कुछ चेंजेस लाए जा सकते हैं? अगर आप सजेस्ट करना चाहें तो कुछ चेंजेस इसमें और हो सकते हैं। सबसे पहले तो कई लोग ऐसा कहते हैं कि इसे जेंडर न्यूट्रल बना देना चाहिए कि sexual harassment can happen with men also, तो उसको थोड़ा जेंडर न्यूट्रल बना दिया जाए। यूरोपियन कंट्रीज में या बाकी वेस्टर्न कंट्रीज में जो सेक्सुअल हरासमेंट एक्ट्स हैं वो जेंडर न्यूट्रल हैं। और भी इसमें चेंजेस आ सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल डोमेस्टिक वर्कर्स के लिए या जो लोकल कंप्लेंट्स कमेटी है उनके अंदर आप थोड़ी ट्रेनिंग प्रोवाइड करने लग जाओ लोगों को। So you have given the powers to the internal complaint committee, you have given them the powers of a civil court, but उनके पास लीगल ट्रेनिंग वगैरह है नहीं है, प्रोसीडिंग कैसे कंडक्ट करनी है, तो वो चीज़ एक इसमें आप ऐड कर सकते हो that these suggestions can be given. अगर आपको लगता है कि कोई और भी सजेशंस हैं या कुछ और आपके इस एक्ट के ऊपर, Vishakha Guidelines के ऊपर कमेंट्स हैं, तो आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर करें। याद रखिए दोस्तों, हम आज से रोज़ रात 10 बजे रोड टू प्रीलिम्स की शुरुआत कर रहे हैं, जिसमें आपको 10 बजे 5 क्वेश्चंस के थ्रू प्रीलिम्स की तैयारी पुरजोर तरीके से करवाई जाएगी। तो ये शेड्यूल ध्यान में रखिए, इसी शेड्यूल के हिसाब से चलेगा। और हो सकता है कि टीचर आपको क्लासेस के अंदर थोड़ा सा आइडिया दे दें कि वो कौन से टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। Very very important because we'll be discussing PYQs as well, we'll be discussing जो भी हम क्रैश सीरीज में करवाते हैं वहां से कैसे आप you know सॉल्व कर सकते हैं प्रीलिम्स में। और क्रैश की बात चली है तो हमारा संभव प्रीलिम्स क्रैश कोर्स जो है, ये प्राइस नहीं, ये प्राइस पे आपको अवेलेबल हो सकता है और साथ ही साथ आपको एडिशनल 10% डिस्काउंट पे अवेलेबल होगा। ठीक है, एडिशनल 10% डिस्काउंट अवेलेबल होगा अप टिल 31 जनवरी। तो रिपब्लिक 74 ये आपने कोड इस्तेमाल करना है, तो 799 से भी एडिशनल आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। हमारे संभव प्रीलिम्स क्रैश कोर्स के अंदर आपको बहुत सारी जो है लाइव क्लासेस के साथ साथ एडिशनल बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। हमारे नंबर पे ज़रूर कॉन्टैक्ट करें, ईमेल आईडी पे ज़रूर हमें संपर्क करें। तो इसी के साथ आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। अगले सेशन में दोबारा आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू, धन्यवाद।